बाबा सिर्ज ग्रसित हो चुका हूँ, मैगी, बर्गर, बिज़ा, खा खा कर, कब जियत जैसे न जाने किते रोगों की चपीट में आ चुका हूँ इन रोगों से तो चुटकारा है ही नहीं पार, कहीं तो जाओगे न, किसी कमपनी में तो सुच मारोगे, जहां जाओगे वहां दिन रात बैठना पड़ेगा, जिस कमपनी में जाओगे वो दिन रात कुट्टे की तरह काम कराएगी, इसलिए बोल रहा हूँ पार्त, जो हाथ में है, उसे संभालो, और चुप चाब रेटिंग एक्सेप्ट करके, अपना ध्यान सपोर्ट में लगाओ, हे मोटिवेटर, हे गोल सेटर, रेटिंग ही तो मेरा एक मात्र मोटिवेशन है, इसको कैसे भूल जाओं, रेटिंग की आस में ना जाने कितने महीने, नाइट में गुजार दिये, जब मुझे वीकेंड्स पर अपने दोस्तों के साथ हैपी आर्स एंजोई करना था, मैं यह वीकेंड्स पर सपोर्ट दे रहा था, जब मुझे अपनी गल्फ्रेंड से बात करना था, मैं यह क्लाइंट कोल्स पर क्लाइंट की गालिया खा रहा था, इत प्रोजेक्ट से पहले तीन महीने बेंच पर थे, तब भी कंपणी ही सालरी दे रही थी, समय समय पर अप्रिसियेशन, गुडिस, तथा पर्क्स भी तो कंपणी ही दे रही है दिन में चार-चार बार वेंडिंग मशीन से कॉफी भी तो कंपनी की ही पी रहे हो उसका हिसाब तो कोई नहीं मांगता तुम अपने सभी स्वार्थों को त्याग कर इन सब सुविधाओं में मोटिवेटेड और खुश रहना सीखो पार्थ खुश रहना सीखो? उन साइट के बदले चार सो रुपिये के अप्रिशेशन गुडीज में खुश रहना सीखो? या प्रमोशन के बदले चार कप कॉफी में खुश रहना सीखो? कोटक बैंग का इंट्रेस्ट रेट मेरे पिछले हाइक से जादा हो गया है और आप बोलते हूँ कि मैं कुछ रहना सीखो? तुम क्या लेकर आये थे पार्थ? जो शोक मना रहे हूँ जो पाया इसी कंपनी में पाया ये मत भूलो पार्थ कि तुम एक IIT Rejected चिंदी कॉलेज से बढ़ हुए एंजिनियर हो इसी लिए बोल रहा हूँ ये व्यर्थ का प्रलाब बंद करो और एक स्थित एंप्लोई की तरह संतुष्ट रहो और फिर देखो ये कंपनी तुम्हारी है और तुम इस कंपनी के इस्थित एंप्लोई? ये इस्थित एंप्लोई क्या है प्रोजेक्ट नाथ ये इस्थित एंप्लोई जो अच्छी और खराब रेटिंग को समान दृष्टी से देखे और बिना स्विच मारे ही उन्हें जहिल जाए वही स्थित एंप्लोई है हे लीग अप्रूवर तो क्या इस्थित एंप्लोई कभी अप्नी रेटिंग के बारे में नहीं सोचता? जो जादा डिमांड करते हैं बात बात पर प्रमोशन मांगते हैं ओन साइट की कामना करते हैं उन्हें तो ठक हार कर स्विच मारना ही पड़ता है पार्थ और फिर उनके साथ दूसरी कमपनी में भी यही सिलसिला शुरू हो जाता है उन्हें अप्रेजल, प्रमोशन तथा ओन साइट के लिए वहाँ भी इसी तरह संगर्श करना पड़ता है इसलिए हे पार्थ संशे को त्यागो और तुम्हारे अंदर जो स्थित एंप्लोई बैटा है उसे जगाओ हे रेटिंग डाता, तो क्या कमपनी में बने रहकर अच्छा प्रेजल पाना असंभव है बस यही तो बहुत बड़ा ब्रम है इस रहस्य को समझो, पार्थ इस रहस्य को समझो इस कॉर्परेट जगत में बने रहने के सिर्फ दो ही मार्ग है पहला, यानि स्थित एंप्लोई मार्ग, जो मैं तुम्हें बता ही चुका हूँ और दूसरा मार्ग, भक्ती योग यदा यदा ही जो चाटस्य, इच्छा रेटिंग महप्राप्तम इस मार्ग पर तुम्हें मेरी हर समय चाटनी पड़ेगी पार्ग मेरे घटिया से घटिया चुटकुलों पर हसना पड़ेगा मेरे साथ लंच करना पड़ेगा अपने टीम मेंबर्स तथा दोस्तों की चुगलिया मेरे सामने करनी पड़ेगी इस मार्क पर चलने वाला एंपलोई चाटू मार्क पर चलता है तुम मेरी भुक्ती करो पार्थ और अगले अप्रेजल में इसका परिडाम भी देखे हे गोल सेटर तो क्या आने वाले समय में भी सौफ्ट्वेर इंजिनियर की इसी तरह मरती रहीगी वो समय तो कभी था ही नहीं पार्थ जब सौफ्ट्वेर इंजिनियर की मारी न गई है जब मैं फ्रेशर था तब मेरी मारी गई आज मैं तुम्हारी मार रहा हूँ और कल तुम किसी और की मारोगे यही कॉर्परेट जगत का नियम है जो रोल आज तुम्हारा है वो कल किसी और का होगा प्रोजेक्ट तुम से नहीं है पार्थ तुम प्रोजेक्ट से हो इसलिए प्रोजेक्ट हित को ही अपना परम करतब्य मानो हे पार्थ यह मत भूलो कि तुम एक महान सौफ्ट्वेर इंजिनियर हो अगर आज तुम इस रेटिंग के लेटिस साटिस्फेक्शन शो करोगे तो कल फ्रेशर्स को तुम यही मार्थ दिखलाओगे और फिर कल जद तुम मैनेजर बन जाओगे तो वो भी अपने व्यक्तिक अतलाप के लिए तुम से ही लड़ेगे पार्थ तुम से ही लड़ेगे कोड़न्य बादिकारस से मारेटिंग इशुकताचन यदा यदा ही रिखाटस से इच्छा रेटिंग अब्रापतन क्या हुआ? कुछ नहीं सर आपका आपका विराठ रूप देख लिया था मतलब? नहीं सर, कुछ नहीं सब्सक्राइब बापका रोच्छार र्था कर दो यदाटस ब्लापका क्याक्या है? यस सर, यस सर, कMPLETELY सब्सक्राइब गून अब्राइब सब्सक्राइब जाए- सब्सक्राइब